Hello friends, welcome back to my channel Supriya's corner. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं लाई हूँ गेहूं के आटे और हरे मटर की बहुत ही क्रिस्पी सी स्पिन व्हील। आप इसे चकली भी बोल सकते हो, जो मन चाहे वो बोल सकते हो। ये बहुत ही टेस्टी होती है। तो चलिए मैं रेसिपी की सामग्री स्टार्ट करती हूँ। तो लिया है मैंने एक कटोरी मटर, इसे मैंने पानी में पहले से ही बॉईल कर लिया है क्योंकि अभी इसी मटर को मुझे पीसना भी है। और लिया मैंने उबले हुए आलू लिया है, धनिया पत्ती ली है, हरी मिर्च ली है 2 से 3 और आधे इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट कर लिया है। मसालों में लिया है सफ़ेद नमक, काला नमक, आमचूर पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च है, इसकी जगह आप मिर्च पाउडर यूज कर सकते हैं मगर ये ज़्यादा अच्छी लगती है देखने में। और लिया है भुना जीरा का पाउडर। तो चलिए इस आगे की रेसिपी को, प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ मैंने लिया है थोड़ा सा गेहूं का आटा, इसमें डाल दे रही हूँ ज़रा सा ऑयल का मोयन और थोड़ा सा वाइट नमक। मोयन हमें बहुत नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है। और इन्हें मैं अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ। आप चाहें तो गेहूं के आटे की जगह मैदे का भी यूज कर सकते हैं। ये देखिए हल्का सा मोयन ही है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें आटे को गूँथ लेना है। जैसा हम रोटी का आटा गूँथते हैं वैसा आटा नहीं गूँथना है, उससे थोड़ा सा सख्त आटा गूँथना है। ये देखिए आटा रेडी हो चुका है। ज़रा सा ऑयल डाल के इसे मैं और से चिकना कर ले रही हूँ। ये देखिए अब मैं इसे 10 मिनट के लिए छोड़ दे रही हूँ। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। उबले हुए मटर को मैंने पीस लिया है। आप चाहें तो मैश कर सकते हैं, लेकिन मैश करने से ये बहुत अच्छे से स्प्रेड नहीं हो पाएगा। और लिया है उबले हुए आलू जो है वो, उन्हें भी मैं मैश कर ले रही हूँ। उसमें धनिया पत्ती, हरी मिर्च, अदरक और जो सारे मसाले थे मैंने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लिया था पहले से ही क्वांटिटी उसकी, उन्हें भी मिक्स कर ले रही हूँ। लाल मिर्च थोड़ी कम लग रही है, मैं इसमें थोड़ा सा इसमें और डालूँगी। वैसे तो लाल मिर्च का यूज बहुत अच्छा नहीं होता है हेल्थ के लिए, मगर ये किसी रेसिपी में डाल देने पर देखने में बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। और अब आटे को फटाफट से कर लेते हैं चिकना फिर से। ये भी परफेक्टली एकदम बिल्कुल तैयार है। चकले को करती हूँ साफ़ और बनाती हूँ आटे की मैं छोटी छोटी लोइयाँ। लोइयों को आप चाहें तो थोड़ी सी और बड़ी भी कर सकते हैं।
और इसको मैं फटाफट से बिल्कुल जैसे रोटी बनाती है वैसे बनती है वैसे बना ले रही हूँ। और ये जो मिक्सचर है इसे हमें अपने हाथों की हेल्प से इस पर फैला लेना है, क्योंकि ये अच्छे से चिपकती नहीं है। और इक्वली बिल्कुल पूरी रोटी पे हमें इसे फैला लेना है। और लास्ट में हम क्या करेंगे, इसको चिकना करने के लिए हल्का सा स्पून की हेल्प से इसको ऊपर से हम इसकी जो लेयर है चिकना कर लेंगे और ऐसे संभालते हुए इस रोटी को रोल कर लेंगे। ये देखिए, और इसे हमें राउंड शेप देने के लिए इसे हल्का सा ऐसे चकले पे फैला लेना है। ये देखिए इस तरीके से। और साइड का पोर्शन काट के हमें निकाल देना है। और लगभग आधे इंच के थोड़ा सा ज़्यादा इसमें हमें कट का निशान लगाते हुए जाना है इस तरीके से। और अब इसे हल्का सा शेप देते हुए हमें इसे चिपटा कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। ऐसे करके सारे spinwheels को हमें रेडी कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से सेकेंड वाली रोटी को भी मैं जो भी मैंने लोइयाँ बनाई हैं उन सबको भी मैं रेडी कर ले रही हूँ। आप चाहे तो मटर के मिक्सचर की जगह यहाँ पे आलू का केवल मिक्सचर भी फैला सकते हैं, बना सकते हैं, वो भी बहुत टेस्टी लगती है। लेकिन चूँकि मटर का सीज़न है तो थोड़ा सा नया नाश्ता, डिफरेंट नाश्ता अच्छा लगता है हमें। और इसके साइड के पोर्शन को निकालते हुए हमें इसे फिर से कट कर लेना है। ये देखिए सारी की सारी spinwheels हो गई रेडी। अब मैंने पैन को फ्लेम पे रख दिया है, इसमें डाल दे रही हूँ ज़रा सा ऑयल। ऑयल हीट हो चुका है। अब मैं इसमें एक एक करके सारे spinwheels को डाल दूँगी। यहाँ आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, फ्लेम को हमें हमेशा लो ही रखना है ताकि जो ये है ये बहुत ही क्रिस्पी बने। ये देखिए, इसको पलटते हुए हमें इसे फ्राई कर लेना है। अगर आप चाहें तो मैदे का या आटे का घोल बना के इसको डीप फ्राई करके, मतलब उसमें डीप करके आप इसे डीप फ्राई कर सकते हैं ऑयल में, लेकिन मैं इसे यहाँ पे ऐसे शैलो फ्राई ही कर रही हूँ। ये देखिए अब ये हो चुकी हैं। मैंने इसे सारे spinwheels को, और अब एक एक करके मैं सारे spinwheels को निकाल ले रही हूँ। ये देखिए, जितने देखने में अच्छी लग रही हैं ना, खाने में भी उतनी ही टेस्टी हैं। और अब इसी पैन में मैं जो बाकी बची हुई spinwheels हैं उन्हें भी डाल के फ्राई कर लूँगी फटाफट से। और इन्हें भी मैंने उलटते पलटते हुए सेंक लिया है और अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और ये देखिए, हमारी spinwheels बिल्कुल रेडी हैं सर्व करने के लिए। ये बहुत ही अच्छी लग रही हैं देखने में भी और खाने में तो स्वाद इनका बहुत अच्छा है। आप इन्हें अपने बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं हम फिर से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.